EPS95 पेंशनभोगियों की सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा और हायर पेंशन में देरी के कारण क्या हैं? EPS95 पेंशनभोगियों की समस्याएँ जटिल हैं, लेकिन संगठित प्रयास और सही दिशा में काम करके इन्हें हल किया जा सकता है। सभी संबंधित पक्षों की सक्रिय भागीदारी और एकता ही इन मुद्दों का स्थायी समाधान ला सकती है। EPS95 पेंशनभोगी कई वर्षों से न्यूनतम पेंशन सात हजार पाँच सौ रुपये प्लस डा की मांग कर रहे हैं, लेकिन उनकी मांगें अभी तक पूरी नहीं हो पाई हैं। वर्तमान में न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये है, जिसे बढ़ाने में सरकार की उदासीनता देखी जा रही है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद हायर पेंशन में भी देरी हो रही है। आइए समझते हैं इन समस्याओं के पीछे के प्रमुख कारण और संभावित समाधान। एक EPS95 पेंशनभोगियों में जागरूकता की कमी। EPS95 पेंशनभोगियों की संख्या लगभग 78 लाख है, लेकिन अधिकांश पेंशनभोगी अपने अधिकारों और मुद्दों के प्रति जागरूक नहीं हैं। इससे आंदोलनों में उनकी भागीदारी कम हो जाती है, जिससे मुद्दा व्यापक स्तर पर नहीं उठ पाता और पर्याप्त समर्थन नहीं मिल पाता। दो, यूनियनों के बीच असंगठित स्थिति भी EPS95 यूनियनों के बीच समन्वय और एकता की कमी है, जिससे समस्या का समाधान और कठिन हो जाता है। एकजुट होकर काम करने से ही पेंशनभोगियों के अधिकारों की लड़ाई प्रभावी तरीके से लड़ी जा सकती है। तीन, कानूनी जानकारी का अभाव। अधिकांश पेंशनभोगियों और उनके संघों के नेतृत्व में कानूनी ज्ञान की कमी है। वे न्यूनतम पेंशन या हायर पेंशन मुद्दों पर EPFO और अदालत को सही कानूनी तर्क देने में असमर्थ हैं, जिससे उनके मामले कमजोर हो जाते हैं। चार, नकारात्मक धारणाएँ और भ्रांतियाँ। विभिन्न एजेंसियाँ और सोशल मीडिया चैनल न्यूनतम पेंशन या हायर पेंशन मुद्दों के खिलाफ तर्क दे रहे हैं। इससे पेंशनभोगी और सदस्य भ्रमित हो जाते हैं और सही जानकारी के अभाव में गलत धारणाएँ बना लेते हैं। पाँच, प्रक्रियात्मक देरी। सरकार और EPFO द्वारा प्रक्रियात्मक देरी भी एक महत्वपूर्ण कारण है। हायर पेंशन पीपीओ या मांग पत्र जारी करने में देरी से पेंशनभोगियों की समस्याएँ बढ़ जाती हैं, जिससे उनका जीवन स्तर प्रभावित होता है। छह, राजनीतिक स्तर पर समर्थन की कमी। EPS95 पेंशन मुद्दों पर राजनीतिक हस्तक्षेप और समर्थन की कमी भी एक बड़ा कारण है। राजनीतिक दलों द्वारा पर्याप्त समर्थन नहीं मिलने से सरकार पर दबाव नहीं बनता कि वे जल्दी और प्रभावी निर्णय लें। सात, आर्थिक चुनौतियां। अधिकांश पेंशन भोगियों के पास आर्थिक संसाधनों की कमी है, जिससे वे अपने अधिकारों के लिए संघर्ष नहीं कर पाते। यह आर्थिक कमजोरी उन्हें अपनी आवाज उठाने से रोकती है और उनके अधिकारों से वंचित रखती है। क्या है समाधान? इन समस्याओं के समाधान के लिए संगठित और सामूहिक प्रयास की आवश्यकता है। पेंशन भोगियों को अपने अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए व्यापक जागरूकता अभियान चलाए जाने चाहिए। यूनियनों को एकजुट होकर कानूनी लड़ाई लड़ने और सरकार पर दबाव बनाने की जरूरत है। सांसद जी कर रहे मौज। हर साल बढ़ रही पेंशन। ईपीएस पचानवे पेंशनधारक दाने दाने को मोहताज सांसदों को बढ़िया पेंशन और सुविधाएं मिलती हैं, जबकि ईपीएस पचानवे पेंशनधारक कम पेंशन पर संघर्ष कर रहे हैं। देश के सांसदों और विधायकों को मिलने वाली उदार पेंशन और सुविधाओं के मुकाबले ईपीएस पचानवे पेंशनधारकों की हालत बेहद दयनीय है। पेंशन व्यवस्था की इस असमानता पर सवाल उठाना अब जरूरी हो गया है, जहां एक तरफ जनप्रतिनिधियों को बिना न्यूनतम कार्यकाल के जीवन भर की पेंशन मिलती है, वहीं दूसरी ओर लाखों ईपीएस पचानवे पेंशन धारकों को उनके वर्षों की मेहनत के बदले बहुत कम पेंशन मिलती है। सांसदों की पेंशन बनाम ईपीएस पचानवे पेंशन, क्या यह न्यायसंगत है? सांसदों को संसद सदस्य वेतन भत्ता और पेंशन अधिनियम एक नौ पाँच चार के तहत हर महीने पच्चीस हजार रुपये या उससे अधिक की पेंशन मिलती है। यहाँ तक कि अगर कोई सांसद एक दिन के लिए भी चुना जाता है तो उसे जीवन भर पेंशन दी जाती है। इसके अलावा यदि कार्यकाल बढ़ता है तो हर साल अतिरिक्त पेंशन भी जुड़ती है। दूसरी ओर ईपीएस पचानवे पेंशन धारकों को औसतन सिर्फ एक हजार से तीन हजार रुपये की पेंशन मिलती है, जो उनके जीवन यापन के लिए पर्याप्त नहीं है। ईपीएस पचानवे पेंशन धारकों के लिए सुविधाओं का अभाव। सांसदों और विधायकों को आजीवन मुफ्त रेल यात्रा की सुविधा मिलती है, जबकि ईपीएस पचानवे पेंशन धारकों के लिए न कोई यात्रा सुविधा है, न ही कोई महंगाई राहत। यह असमानता देश के पेंशन सिस्टम की कमजोरियों को उजागर करती है, जहां पेंशन धारकों की बुनियादी जरूरतें भी पूरी नहीं हो पाती। दोहरी पेंशन का हक बनाम ईपीएस पेंशन का संघर्ष। सांसद और विधायक न केवल अपनी पेंशन का लाभ उठाते हैं, बल्कि उन्हें दोहरी पेंशन लेने का भी हक है। अगर कोई विधायक सांसद बन जाता है तो उसे दोनों की पेंशन मिलती इस तरह के प्रावधानों के बावजूद EPS पचानवे पेंशनधारक अपनी पेंशन बढ़ाने की मांग कर रहे हैं, ताकि वे अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सकें। यह स्पष्ट रूप से एक असमानता है, जो समाज में आर्थिक विषमताओं को और गहरा कर रही है। पेंशन सिस्टम में सुधार की जरूरत। इस असमानता के चलते यह सवाल उठता है कि क्या हमारा पेंशन सिस्टम वास्तव में न्यायसंगत है? जिन लोगों ने अपने जीवन का बड़ा हिस्सा देश की सेवा में बिताया, उन्हें इतनी कम पेंशन क्यों दी जाती है? जब सांसदों की पेंशन में इतनी उदारता है, तो EPS पचानवे पेंशन धारकों को क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है? यह एक गंभीर मुद्दा है, जिसे सरकार और समाज को समान रूप से संबोधित करना चाहिए। अब समय आ गया है कि पेंशन व्यवस्था में सुधार लाया जाए और EPS पचानवे पेंशन धारकों के हक की लड़ाई को गंभीरता से लिया जाए। उनकी स्थिति को सुधारने के लिए सरकार को तत्काल कदम उठाने की जरूरत है, ताकि वे भी एक सम्मानजनक और सुरक्षित जीवन जी सकें। पेंशन व्यवस्था में ऐसी असमानता किसी भी विकसित समाज के लिए उचित नहीं हो सकती। EPS पंचानवे पेंशन पेंशन भोगियों की मांग, सात हजार पाँच सौ रुपये न्यूनतम पेंशन को लेकर प्रधानमंत्री श्रम मंत्री को भेजी चिट्ठी। EPS पंचानवे पेंशन भोगियों ने न्यूनतम पेंशन को सात हजार पाँच सौ रुपये मासिक करने की मांग प्रधानमंत्री और श्रम मंत्री से की है। उन्होंने महंगाई भत्ता और चिकित्सा लाभ जैसी सुविधाओं की भी मांग की, ताकि बुजुर्ग पेंशन भोगी सम्मानपूर्वक जीवनयापन कर सकें। EPS पंचानवे पेंशन देश भर में EPS पंचानवे एम्प्लॉय PensionScheme उन्नीस सौ पंचानवे के तहत पेंशन पाने वाले बुजुर्गों की ओर से न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग फिर से जोर पकड़ रही है। महाराष्ट्र के पुणे से पेंशन भोगियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और श्रम मंत्री मनसुख मांडविया को एक चिट्ठी भेजी है, जिसमें न्यूनतम पेंशन में वृद्धि की अपील की गई है। यह चिट्ठी जिला प्रशासन और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के अधिकारियों के माध्यम से पीएमओ और श्रम मंत्रालय तक पहुंचाया गया है, ताकि पेंशन भोगियों की आवाज़ सरकार तक प्रभावी ढंग से पहुंच सके। पेंशन वृद्धि की सिफारिश बता दें, इस पत्र में कहा गया है कि डॉक्टर टीवी सोमनाथन, वित्त सचिव, भारत सरकार की सिफारिश के आधार पर 24 अगस्त 2024 को केंद्रीय कैबिनेट में एकीकृत पेंशन योजना, इंटीग्रेटेड PensionScheme के तहत EPS पंचानवे में न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की मंजूरी दी जाए।
यह मांग लंबे समय से चली आ रही है, लेकिन अब पेंशन भोगियों की स्थिति को ध्यान में रखते हुए इसे तत्काल लागू करने की आवश्यकता महसूस की जा रही है। न्यूनतम पेंशन वृद्धि की आवश्यकताएं NAC national action committee EPS पंचानवे पेंशन भोगियों के प्रतिनिधि के रूप में लगातार सरकार से पेंशन में वृद्धि की मांग कर रही है। 8 फरवरी 2022 को डॉक्टर टीवी सोमनाथन के साथ एक द्विपक्षीय बैठक में इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा हुई थी। उस समय चर्चा के दौरान दी गई जानकारी की सराहना की गई थी और पेंशन वृद्धि की दिशा में सकारात्मक संकेत मिले थे। हालांकि आज तक कोई ठोस निर्णय नहीं लिया गया, जिससे लाखों पेंशन भोगी निराश हैं। पेंशन भोगियों का कहना है कि न्यूनतम पेंशन को सात हजार पाँच सौ रुपये मासिक तक बढ़ाने की मांग कई वर्षों से चल रही है, लेकिन अब तक इसे लागू नहीं किया गया है। वर्तमान में अधिकांश पेंशन भोगियों को बहुत कम पेंशन मिल रही है, जो उनकी बुनियादी जरूरतों को पूरा करने में भी असमर्थ है। श्रम मंत्री से अपील। ईपीएस पंचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति ने श्रम मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया से अपील की है कि वे इस महत्वपूर्ण मुद्दे को प्राथमिकता से हल करें। समिति का कहना है कि पेंशन में सात हजार पाँच सौ रुपये मासिक के साथ साथ महंगाई भत्ता, दा और चिकित्सा लाभ जैसी सुविधाओं की भी आवश्यकता है, ताकि पेंशन भोगियों को सम्मानपूर्वक जीवनयापन करने में सहायता मिल सके। प्रधानमंत्री द्वारा 24 अगस्त 2024 को यूनिफाइड PensionScheme यूपीएस की घोषणा के बाद पेंशन भोगियों में उम्मीद जगी है कि सरकार उनकी समस्याओं का समाधान करेगी। ईपीएस पंचानवे पेंशन भोगियों का कहना है कि उन्हें सम्मानपूर्वक जीने के लिए न्यूनतम पेंशन में तत्काल वृद्धि की जरूरत है। निष्कर्ष ईपीएस पंचानवे पेंशन भोगियों की मांगें सीधे उनके जीवन के सम्मान और गरिमा से जुड़ी हुई हैं। न्यूनतम पेंशन को सात हजार पाँच सौ रुपये तक बढ़ाने और चिकित्सा लाभ जैसी सुविधाएं प्रदान करने से लाखों बुजुर्गों को राहत मिलेगी।